हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, IBPS PO 2017 के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, तो इसको लेकर के आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, स्टडी प्लान क्या होना चाहिए, इसको लेकर के आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ध्यान से देखिएगा, जिससे आपको सारी चीज़ें समझ में आ सकें कि किन बातों पे आपको ध्यान देना है, क्या चीज़ें आपको अवॉइड करनी है, जिससे आप ये IBPS PO 2017 का जो एग्ज़ाम होने वाला है इसको आप आसानी से क्रैक कर सकें। वैसे तो आप सबको पता ही होगा कि अब IBPS PO के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और सिर्फ IBPS PO के ही नहीं, आगे आने वाले महीनों में IBPS PO clerk, RRB PO and clerk और उसके बाद SO के एग्ज़ाम्स होंगे। तो कुल मिला के पाँच से छः एग्ज़ाम्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो सारे जो सिलेबस हैं लगभग सेम ही हैं, जो तैयारी है आपको सबकी सेम ही करनी है, बस लेवल का थोड़ा बहुत डिफरेंस रहता है। लेकिन अगर आप IBPS PO की तैयारी कर रहे हैं तो RRB PO की तैयारी भी हो जाती है उसमें, और क्लर्क वगैरह की भी तैयारी हो जाती है। तो आप अगर एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, ये सारे चार से पाँच आपको जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली हैं, तो आपको अच्छे से तैयारी करनी होगी। उसके लिए आपको प्रॉपर स्ट्रेटजी बनानी होगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जो प्री हमारा यहाँ पे एग्जाम होगा IBPS PO का, उसमें क्या क्या पूछा जाएगा। तो इसमें टोटल कुल मिला के तीन सेक्शंस हैं, तीन सब्जेक्ट्स हैं कह लीजिए। एक तो है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, एक है इंग्लिश लैंग्वेज और एक है रीजनिंग एबिलिटी। टोटल ये जो पेपर होगा ये हंड्रेड नंबर का होगा और यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाएंगे, मतलब हर एक क्वेश्चन के एक नंबर यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे और थर्टी फाइव मार्क्स का ये होगा। इंग्लिश जो लैंग्वेज है वो थर्टी नंबर की होगी और यहाँ पे थर्टी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। रीजनिंग एबिलिटी थर्टी को थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे और थर्टी फाइव मार्क्स का भी ये होगा। इन तीनों का जो टोटल टाइमिंग है वो वन आवर है, कंपोजिट टाइमिंग यहाँ पे दी गई है। जैसा कि हमको मेंस में देखने को मिलता है कि हर एक सेक्शन के लिए अलग अलग टाइमिंग होती है और अलग अलग मार्क्स के होते हैं। लेकिन जो प्री का एग्जाम होता है उसमें जो टाइमिंग होती है कंपोजिट होती है, मतलब एक घंटे के अंदर आपको तीनों करना है और तीनों के लिए कोई भी डेडलाइन नहीं है कि आपको इतने समय में मिलेंगे एक ही सेक्शन के लिए। तो ये तो हुई प्री की बात, जो कि आपका दो हज़ार सत्रह में एग्जाम्स होगा उसकी। यहाँ पे मेंस भी आता है। मेंस में क्या होगा कि आपका रीजनिंग एबिलिटी और इंग्लिश लैंग्वेज क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के साथ दो नई चीज़ें और जुड़ेंगी। एक तो होगा जीए मतलब जनरल अवेयरनेस, जिसमें आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और एक होगा आपका कंप्यूटर अवेयरनेस। तो ये दो सेक्शंस मेंस में और जुड़ जाते हैं, बाकी तीनों चीज़ें तो सेम ही रहती हैं। ऐसा नहीं है कि प्री में कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड का सिलेबस कुछ अलग है, रीजनिंग का कुछ अलग है, सेम ही रहेगा। लेवल का डिफरेंस रहता है थोड़ा बहुत, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे क्या कुछ आता है प्री में, क्या कुछ आता है मेंस में, क्या लेवल आपको तैयार करना चाहिए। तो यहाँ पे बात होती है कि अगर आप तैयारी करते हैं तो आप प्री की तैयारी तो जनरली करते नहीं हैं, और करते भी हैं अगर प्री की तैयारी तो मेंस को लेकर के आप बहुत ज़्यादा फिक्रमंद अगर नहीं हुए तो वो प्री ही निकाल सकते हैं, मेंस में फिर आपका खाता नहीं खुलेगा और आगे इंटरव्यू तक आप पहुँच नहीं पाएंगे। तो इसके लिए सबसे ज़रूरी क्या बात है कि आपके पास जो इस समय समय है उसमें आप अपनी जो स्ट्रेटजी है उसको कैसे बनाते हैं, स्टडी प्लान कैसे अपना खुद से डेवलप करते हैं, क्या चीज़ें आपको समझ में आती हैं, किन बातों पे आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें आपको खुद से तैयार करनी होगी। तो जैसा कि एक बहुत ही फेमस कोट है जिसको आप सब जानते होंगे, जो यहाँ पे लिखा गया है, to cut down a tree in a five minute spend three minute sharpening your axe. मतलब कि अगर आपको किसी ट्री को कट करना है पाँच मिनट में तो कम से कम तीन मिनट आप अपनी जो कुल्हाड़ी है उसको तेज करने में लगाएंगे। तो यही हाल होता है आपकी तैयारी का भी। अगर आप बिना सोचे समझे केवल तैयारी में जुट जाते हैं तो वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं होता है। हो सकता है आप वही सारी चीज़ें पढ़ें जो कि आजकल एग्जाम में पूछी ना जाती हों, या फिर पूछी भी जाती हों तो वो लेवल अब ना रह गया हो एग्जाम का, कुछ चीज़ें बदल गई हों। तो इसलिए आप सबसे पहले जो काम करेंगे वो क्या होगा, स्ट्रेटजी डेवलप करेंगे, किस हिसाब से आपको पढ़ना है, क्या टाइम होगा आपके पढ़ने का, वो सारी चीज़ें आप डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे बात जो होगी, मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि आप कभी भी प्री के लिए तैयारी नहीं करते हैं। मैं बहुत सारे लोगों को सुनता हूँ कि पहले प्री तो निकल जाए, मेंस की बात तो बाद में होगी। लेकिन ध्यान में रखिए, प्री निकल भी जाएगा तो मेंस की बात आप क्या कर पाएंगे, क्योंकि मेंस के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलेगा जिसमें आप तैयारी कर पाएँ मेंस की। क्योंकि मेंस जो एग्जाम होगा उसमें समझ के रखिए कि जो बहुत ही टैलेंटेड बच्चे हैं उन्हीं के बीच में आपकी फाइट होगी, फिर आप उसमें पिछड़ जाएंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तैयारी आपकी हमेशा मेंस की ही होती है, या फिर कह लीजिए प्री प्लस मेंस दोनों को मिलाकर के आपको करनी होती है। ऐसा नहीं केवल प्री की तैयारी करिए, ठीक है। तो प्री के साथ साथ आपको मेंस भी तैयार करना होता है। मेंस के लिए आपको क्या तैयार करना होता है, मेंस के लिए आपको जीए और कंप्यूटर अवेयरनेस को साथ में लेकर के चलना होता है। जैसे करंट अफेयर वगैरह हो गया, Static Gk वगैरह हो गया, ये सब आपको तुरंत का तुरंत रिवाइज करना होता है, ताकि आपको आखिरी समय जाके एकदम से बोझा ना पड़े कि आपके पास चार महीने का अब आपको करंट अफेयर रिवाइज करना है। सिर्फ करंट अफेयर ही पढ़ेंगे आप दस से पंद्रह दिनों में, तो बाकी का पार्ट कब पढ़ेंगे, जो कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, Reasoning, इंग्लिश का वो सब नहीं आएगा, वो सब भी तो आएगा। तो इसलिए आपको जो तैयारी करनी हो दोनों को मिलाकर के करनी होगी। अगर आप दोनों की तैयारी नहीं करते हैं अभी से और सोचते हैं पहले प्री की उसके बाद मेंस की, तो फिर आप समझ लीजिए आप गलत डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए अभी से ही संभल जाइए, क्योंकि मेंस के लिए आपको टाइम नहीं मिलेगा। जो टाइम मिलेगा उसमें सिर्फ आप कर सकते हैं रिवाइज। ओके, रिवाइज को छोड़ करके अगर आप सोचिए कुछ नया पढ़ते हैं मेंस के समय में, फिर आप गलती कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कुछ बेनिफिशियल टिप्स, या फिर कह लीजिए कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी बातें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है अगर आप ये एग्ज़ाम निकालना चाहते हैं या फिर जो आगे आने वाले एग्ज़ाम्स हैं उनको आप निकालना चाहते हैं। तो, तो कुछ यहाँ पे टिप्स मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ और बहुत ही प्रूवन टिप्स हैं ये, जिनको आप अगर फॉलो करते हैं तो अपने आप में खुद में परिवर्तन आप देखेंगे कि आपके अंदर क्या परिवर्तन आ रहा है। तो ये टिप्स क्या है? सबसे पहली टिप्स तो ये है कि don't follow anyone's time table. मैंने देखा बहुत सारे लोग टाइम टेबल की डिमांड करते हैं कि उनको टाइम टेबल चाहिए, कैसे उनको पढ़ना है, क्या उनका रूटीन होना चाहिए। देखिए, ये गलतफहमी में आप मत पड़िए। कोई भी व्यक्ति आपके लिए अगर टाइम टेबल बनाता है तो वो अपने आप को ख्याल में रख करके टाइम टेबल बनाएगा। मान लेता हूँ कि अगर मैं टाइम टेबल बनाता हूँ, मैं सुबह अगर पाँच बजे उठता हूँ तो मैं यही एक्सपेक्ट करूँगा सबसे कि सभी लोग पाँच बजे उठ जाते होंगे और पाँच बजे उठने में क्या परेशानी है, कोई परेशानी नहीं है। तो ये चीज़ें आप फॉलो मत करिए किसी का टाइम टेबल। और ये रोबोट वाला पढ़ाई तो कभी हो ही नहीं पाती। मैंने देखा है कितने सारे लोग ग्रुप में भी टाइम टेबल पोस्ट करते हैं कि सुबह सात बजे से लेकर के दस बजे तक मैथ पढ़ेंगे, फिर 10 बजे से लेकर के 1 बजे तक रीजनिंग पढ़ेंगे, फिर 1 बजे से लेकर के वो 3 बजे तक इंग्लिश पढ़ेंगे। ये रोबोटिक टाइम टेबल फॉलो करने की जरूरत नहीं, इस तरीके से पढ़ाई नहीं होती, ठीक है। अब ऐसे 3 घंटे लगा करके आप ऐसे नहीं कि 7 से 10 ही आपको मैथ पढ़नी है, ज़रूरी नहीं है। आप टाइम टेबल बना सकते हैं अपना अपने हिसाब से कि आपकी क्या दिनचर्या है, आप कितने बजे सोते हैं, कितने बजे उठते हैं। और कुछ जनरली मिथ्स होते हैं, जैसे कुछ लोग कहते हैं सुबह ही पढ़ना चाहिए। हाँ, सुबह पढ़ना चाहिए क्यों, उसके रीजंस अपने अलग अलग होते हैं। जैसे अगर आप किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में रहते हैं, आपके आसपास बहुत ज़्यादा शोर है, तो आप सुबह उठ के पढ़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि उस समय बहुत सारे लोग सोते रहेंगे तो आपको आसानी रहती है पढ़ने में। जब आप शांति से पढ़ते हैं तो ज़्यादा दिमाग में बैठता है। आप रात में ही पढ़ सकते हैं, चाहे तो आप रात भर पढ़िए, उस दिन में आप आराम करिए, तो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। जरूरी नहीं है कि आप सुबह सुबह मॉर्निंग में उठ करके ही पढ़ें तो ही सिलेक्शन होगा, या फिर आप रात भर पढ़ें तो ही सिलेक्शन होगा। ये दोनों बातें गलत हैं। ये आपको अपने हिसाब से डेवलप करना होगा कि आप किस में कंफर्टेबल हैं। ध्यान रखिए, पढ़ाई कंफर्ट के साथ ही आएगी। अगर आप कंफर्टेबल नहीं है सुबह उठ के पढ़ने में, तो आप क्या करेंगे, अपने महीने भर बेकार करेंगे और उसमें आपको कुछ समझ में भी नहीं आएगा। जो आपको सही लग रहा है टाइम, बस उस पर आप चलिए कि उसमें आपको कैसे मैक्सिमम अपना यूटिलाइजेशन देना है, कि कैसे आप अपने समय को ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज कर सकते हैं। तो पहली बात तो ये रही, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पे क्या है कि आप कम से कम 10 से 12 घंटे एटलीस्ट, यहाँ पे एक शब्द लगा लीजिए सामने, एटलीस्ट, एटलीस्ट की बात कर रहा हूँ मैं, मैक्सिमम की नहीं, ठीक है। तो एटलीस्ट 10 से 12 घंटे आपको रेगुलर स्टडी करनी ही होगी। आपके पास 2 महीने का समय, हार्डली 2 महीने का समय है, तो आप 2 महीने अगर 10 से 12 घंटे रेगुलर स्टडी का मतलब समझते हैं ना, कि ऐसा नहीं कि आज पढ़ लिया, कल पढ़ लिया, अब एक दिन ना हम घूम आते हैं, मूवी दिखाते हैं, या फिर एक दिन नहीं पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक दिन रेस्ट का होता है, एक दिन शादी में चले जाते हैं, बार बार दोस्त की शादी नहीं होती। तो ये अगर आपका रूटीन फॉलो कर रहे हैं तो ध्यान रखिए, आप केवल शादी ही अटेंड करेंगे, मूवी ही अटेंड करेंगे, कभी भी बैंक की जॉब में आप अटेंडेंस नहीं लगा पाएंगे कि वहाँ जा करके आप एज अ ब्रांच मैनेजर बैठेंगे, ठीक है। तो रेगुलर स्टडी करनी होगी, मोह माया त्यागनी होगी, दोस्तों की शादी या परिवार की शादी, इन सब से अपने आप को थोड़ा सा दूर रखना। बस 2 महीने की बात है, 2 महीने की जो आपकी ये समझ लीजिए तपस्या है, ये आपको ज़िंदगी भर फल देगी। अगर आप ये 2 महीने नहीं सही से कर पाएंगे पढ़ाई, तो आप फिर ज़िंदगी भर ऐसे ही लगाते रहेंगे, एक अटेम्प्ट होगा, 2 अटेम्प्ट होगा, फिर आप निराश होंगे, मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है। उसके पीछे का रीज़न आप नहीं समझ पाएंगे क्यों सिलेक्शन नहीं हो रहा है। तो कम से कम 10 से 12 घंटे पढ़िए। ये मैं 10 से 12 घंटे बता रहा हूँ, ध्यान रखिए, मैं यहाँ पे कोई टाइम नहीं बता रहा हूँ कि सुबह 10 बजे से लेकर के रात को 12 बजे तक पढ़िए या फिर रात के 12 बजे से लेकर के आगे के समय पढ़िए, नहीं, मैं टाइम नहीं बता रहा हूँ, केवल ये बता रहा हूँ 10 से 12 घंटे आपको पढ़ना है। अब आप चाहे दिन में समय निकालिए, चाहे रात में समय निकालिए, 10 से 12 घंटे कम से कम आपको पढ़ना ही है, वो भी रेगुलर स्टडी बिना किसी गैप के, ठीक है। हाँ, यहाँ पे गैप कैसे देना है उसको आपको जरूर सीखना होगा कि पढ़ाई के बीच में आपको गैप गैप कैसे देना है। ऐसा नहीं कि 10 बजे बैठ गए तो 12 बजे शाम तक उठे ही नहीं, खाना पीना वहीं पढ़ते पढ़ते ही खाए, ऐसा भी नहीं करना। उसके लिए भी कुछ आपको रूल फॉलो करने होंगे, बहुत ही यूजफुल रूल्स है। यहाँ पे जैसा लिखा हुआ है टेक मेंटल ब्रेक्स, ये बहुत ही ज़्यादा प्रूवन टेक्निक है, मैंने भी इसको फॉलो किया, बहुत ही अमेजिंग इसके परिणाम निकलते हैं। इसको दूसरे शब्दों में कई जगह पे आप अगर आप देखेंगे, इस नाम से भी ढूंढेंगे तो इसे कहा जाता है पोमोडोरो टेक्निक। तो पोमोडोरो टेक्निक का मतलब क्या होता है कि आप कभी भी लगातार देर तक पढ़िए नहीं। कहा तो जाता है बीस से पच्चीस मिनट तक आप पढ़िए, फिर आप पाँच दस मिनट का गैप लीजिए। आप पैंतालीस मिनट का एक टाइमर लगा के बैठिए कि आपको पैंतालीस मिनट पढ़ना है, ठीक है। पैंतालीस मिनट पढ़िए और उसके बाद आप दस मिनट का रेस्ट करिए। क्यों? क्योंकि ये जो पैंतालीस मिनट में आपने पढ़ा है, आपके दिमाग को ग्रैस्प करने के लिए इसको भी, मतलब जैसे एक समझ लीजिए कि अगर आप खाना खा रहे हैं, कोई आपको अगर खाना खिला रहा है, लगातार लगातार अगर आपके मुंह में वो बाइट डालता ही जाए डालता ही जाए तो आपको उसको नीचे पेट में ले जाने का मौका कब मिलेगा? जब वो व्यक्ति सामने वाला रुक जाएगा। तो वही है कि आप 45 मिनट से अगर आप पढ़ रहे हैं एकदम कंसंट्रेट होकर के, 45 मिनट से ज़्यादा आप पढ़ भी नहीं सकते हैं। 45 से 50 मिनट मेरे ख्याल से मैक्सिमम होते हैं। उसके बाद जो आपकी ग्रेस्पिंग पावर है माइंड की वो एकदम से कम होती जाती है, फिर उसके बाद पढ़ते भी हैं तो कुछ समझ में नहीं आता है। तो पैंतालीस मिनट पढ़िए, उसके बाद कम से कम दस मिनट का रेस्ट दीजिए अपने आप को। और इस दस मिनट में आपको टीवी नहीं देखना है, ठीक है, टीवी से दूर रहना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये दस मिनट मिले हैं तो आप चलिए टीवी भी देख लीजिए या फिर यूट्यूब वगैरह खोल करके गाने वगैरह सुन लीजिए, ये काम नहीं करना है। अपने दिमाग को आराम देना है दस मिनट का, ताकि दस मिनट आप कम से कम आराम कर सकें। चाहे वो आप पढ़ रहे हों, चाहे यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हो, पैंतालीस मिनट से ज़्यादा नहीं। पैंतालीस मिनट का एक टाइम यहाँ पे एकदम बना लीजिए कि पैंतालीस मिनट का एक आपके सामने ब्रेकर है, इसके बाद आपको दस मिनट अपने आप को आराम देना है। फिर दस मिनट के बाद फिर से आप पढ़ने बैठ जाइए। हाँ, शुरुआत में थोड़ी दिक्कत होती है, समझ नहीं आता, थोड़ा सा आप एकदम लगता है कि क्या पागलपना फॉलो करें, पैंतालीस मिनट और दस मिनट, पैंतालीस मिनट, दस मिनट, लेकिन बहुत ही ज़्यादा आपको अमेजिंग परिणाम मिलेंगे जब आप इस तरीके से पढ़ेंगे। तो खुद आप देखिएगा, ऐसा नहीं कि एक दिन में परिणाम मिलते हैं, एक महीना फॉलो करेंगे अपने आप ही समझ में आ जाएगा कितना अच्छा आपको यहाँ पे परिणाम मिलता है। बिल्कुल आप थकेंगे नहीं, दस से बारह घंटे आप आसानी से पढ़ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको पचानवे परसेंट चीज़ें आपको पढ़ी हुई आपको याद रहती हैं अगर आप इस तरीके से पढ़ते हैं तो। वरना होता क्या है कि हम पढ़ते ही जाते हैं, बैठ गए दो घंटे पढ़ लिए, थक गए, पूरी तरीके से एकदम टायर्ड हो जाते हैं, फिजिकली भी मेंटली भी, फिर आगे पढ़ने का कोई फ़ायदा होता नहीं है, ठीक है। तो ये ब्रेक आप ले सकते हैं, पूरे दिन का ब्रेक मत लीजिएगा। नेक्स्ट बात करें अगर हम यहाँ पे, तो रिवीजन इज मस्ट. बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो एग्जाम के आखिरी दिनों तक भी नई नई चीज़ें, जो कोई किसी दोस्त ने बता दिया, अरे भाई तुमने वो पढ़ा नहीं पढ़ा, तो वही पढ़ने बैठ जाएंगे, जबकि उनको ये समझ नहीं आता कि उन्होंने जो पढ़ा है उसको रिवाइज नहीं किया है। अगर आप रिवीजन नहीं करते हैं जो आप पढ़ रहे हैं, जो हमारा दिमाग है वो इस तरीके से डेवलप है कि अगर आप चीज़ों को रिपीट नहीं करते हैं, रिवाइज नहीं करते हैं, तो भूलती जाती हैं। आपने आज जो पढ़ा है, फर्स्ट डे जो पढ़ा है, दूसरा दिन जब आप शुरुआत करें कम से कम पहले दिन वाला सब कुछ रिवाइज कर लें। मतलब दूसरे दिन की जो शुरुआत करें आप सुबह सुबह या शाम को जब भी आप पढ़ाई की शुरुआत करें, तो आपने एक दिन पहले जो पढ़ा था उसको कम से कम आधे घंटे का समय दीजिए, बस आधे घंटे का समय देकर के पूरा रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। इस तरीके से अगर आप करते रहेंगे तो आप क्या देखेंगे अपने आप में कि आप जो पढ़ रहे हो सब कुछ आपको याद रह रहा है। जो फॉर्मूला आप पढ़ रहे हैं, जो नई नई प्रॉब्लम्स आप सीख रहे हैं, पजल्स आप लगा रहे हैं, तो जो पॉइंट्स आपको वहाँ पे मिल रहे हैं कि हाँ अगर ये लिखा होगा तो आप इस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, तो सारी चीज़ें आपके दिमाग में रहती हैं। और हफ्ते भर का एक रिवीजन का शेड्यूल बनाइए कि एक हफ्ते के लिए, जैसे संडे का दिन ले लीजिए कि संडे को मैं हफ्ते भर में, मतलब मंडे से लेकर के सैटरडे तक जो भी पढ़ा है उस सबको एक बार रिवाइज करूंगा। अगर आप रिवीजन नहीं करते हैं और रिवीजन में थोड़ी सी भी आप कामचोरी करते हैं तो आपका पढ़ा हुआ ज़्यादातर चीज़ क्या है, दिमाग से निकल जाता है। फिर आपको आती हुई चीज़ें भी नहीं, जैसे एग्जाम में होगा कि आप भूल जाएंगे फॉर्मूला क्या लगाना था, आपने पढ़ा होगा किसी देश के किसी राष्ट्रपति के बारे में जो अभी भी नियुक्त हुआ था, आपको पता रहेगा लेकिन आप समझ नहीं पाएंगे कौन था। क्यों? क्योंकि आपके अंदर तो रहेगा, आपको पता होगा कि आपने ये पढ़ा है, लेकिन जब एग्जाम के स्क्रीन पे दिखेगा तो आप बता नहीं पाएंगे कि कौन था वो। क्यों? क्योंकि रिवीजन नहीं किया था। यही एक मेन रीज़न होता है, जब आप पढ़ते तो बहुत हैं लेकिन आपका जो आउटकम निकलता है वो बहुत कम होता है। क्यों? क्योंकि रिवीजन आप नहीं करते। तो प्रैक्टिस बना के रखिए अपनी, रिवीजन हमेशा करते रहिए, बिना रिवीजन के आगे बढ़ने का कोई भी मतलब नहीं होता। नेक्स्ट मैं बात करूँ यहाँ पे कि आप अपने आप को एनालाइज जरूर करिए। अगर आप अभी अपनी स्टडी स्टार्ट करने वाले हैं, आप जानना चाहते हैं IBPS PO का एग्जाम कैसे होता है, क्या चीज़ें होती हैं, वो सारी चीज़ें तो आपको समझ में आ जाएंगी, लेकिन एक मॉक टेस्ट दे करके देखिए, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, कोई भी एक मॉक टेस्ट दे करके देखिए और देखिए कि आप किस पोजीशन पे खड़े हैं। जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो आपको क्या होगा कि आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे मान लीजिए तीन सेक्शंस हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, इंग्लिश और तीसरा सेक्शन है रीजनिंग का। तो आप खुद ही समझ पाएंगे कि आपको कौन से सेक्शन में ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। मान लेते हैं कि अगर आप 12 घंटे स्टडी करते हैं, ठीक है, 12 घंटे कम से कम स्टडी करते हैं, तो क्या है कि आपको अगर लगता है कि आपसे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस हैं वो बहुत ज़्यादा फंस रहे हैं, ज़्यादा बन नहीं रहे हैं, आपसे क्वेश्चन सॉल्व करने में थोड़ा सा डिफिकल्टी हो रही है। इंग्लिश फिलहाल आपकी ठीक ठाक है, अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं या फिर किसी भी तरीके से इंग्लिश ठीक ठाक है, हो सकता है रीजनिंग भी आप कर ले रहे हैं, तो आप क्या करेंगे कि आप अपने टाइम को डिवाइड कर सकते हैं इस तरीके से कि जैसे मान लीजिए 12 घंटे हैं तो आप 5 घंटे कम से कम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के दीजिए, साढ़े तीन घंटे इंग्लिश और साढ़े तीन घंटे रीजनिंग को दीजिए शुरुआत में, शुरुआत के दिनों में, ताकि आप एक फ्लो में आ सकें। ध्यान रखिए यहाँ पे जैसे ही आप, जैसे मान लीजिए मुझे मैथ नहीं आता है, बहुत टफ लगता है, मैं आर्ट से अगर ग्रेजुएट हूँ तो मुझे मैथ्स टफ लगता है, नहीं समझ में आता है, तो ज़्यादातर बच्चे क्या होते हैं जो सब्जेक्ट उनको टफ लगता है उससे उतना ही दूर भागते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए मैं इंग्लिश से बीए हूँ तो इंग्लिश मुझे बहुत समझ में आता है तो उसको उतना ही ज़्यादा पढ़ते हैं। यहाँ पे जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है कि आपको किसी भी सब्जेक्ट से लव या फिर हेट नहीं करना है, दोनों ही चीज़ें आपके लिए हानिकारक साबित हो सकती हैं। अगर आप किसी भी सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा चाहते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं, भैया मुझे इंग्लिश बहुत समझ में आ रहा है या फिर रीजनिंग बहुत समझ में आ रही है, फिर समझिए वही सब्जेक्ट आपको ले डूबेगा, क्योंकि आप उसी खूब प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि उसके सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं। बाकी चीज़ें आप थोड़ा सा अवॉइड करेंगे कि नहीं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड अभी तो नहीं, बाद में पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे, बहुत समय है अभी, तो ये सारी चीज़ें आपको ले डूबेंगी। और जैसे ही आप किसी सब्जेक्ट से हेट करेंगे कि आपको मान लीजिए रीजनिंग नहीं समझ आ रही, पजल एक भी सॉल्व नहीं हो रही, तो आप क्या करेंगे, एक पजल सॉल्व भी नहीं करेंगे। ध्यान रखिए उसी तरह है जैसे शुतुरमुर्ग रेगिस्तान में अपना सर गाड़ लेता है मुसीबत से बचने के लिए, तो ऐसे ही आप भी करेंगे क्या कि आप जान रहे हैं पजल तो आनी ही आनी, हंड्रेड परसेंट श्योर है, और बिना पजल के आप रीजनिंग सेक्शन को निकाल नहीं सकते हैं, या फिर आप कह लीजिए मेरिट लिस्ट में अपना नाम नहीं बना सकते हैं। तो अगर आप अवॉइड कर रहे हैं तो ये आपके लिए हानिकारक साबित होगा। तो ये दोनों चीज़ों से आपको बचना है। आप, आप समझ सकते हैं कि ये दोनों चीज़ें आपके लिए हानिकारक साबित हो सकती हैं। तो सारे सब्जेक्ट को इक्वल लेकर के चलना है ताकि आप आसानी से हर एक जो सेक्शनल कट ऑफ होता है उसको निकाल सकें, साथ ही साथ जो ओवरऑल कट ऑफ है उसको भी आप आसानी से पार कर सकें। तो एनालाइज ज़रूर करिए अपने आप को ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे आउटकम आपको मिले। और जब भी आप मॉक टेस्ट वगैरह दें तो आप हमेशा ये कोशिश करिए कि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो ग्रुप में भी कमेंट करते रहते हैं, यूट्यूब पे भी कमेंट करते रहते हैं कि वो मॉक टेस्ट तो दे रहे हैं लेकिन उनके नंबर जो है वो इम्प्रूव नहीं हो रहे हैं, वो या तो सेम लेवल पे बने हुए हैं या फिर नीचे जा रहे हैं। उसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि आप मॉक टेस्ट तो दे रहे हैं, मॉक टेस्ट देने के बाद उसको एनालाइज नहीं कर रहे हैं कि आपसे गलती कहाँ पे हो रही है, किस सेक्शन में आप पे कमी रह रही है, क्या चीज़ें आप गलत कर रहे हैं बार बार, ठीक है। या फिर आप ऐसा कर रहे होंगे कि जैसे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपके खराब नंबर आए तो आप पूरा हफ्ता मिल करके इसी को लगा दिया, बाकी दोनों चीज़ें छोड़ दी, ये भी गलत बात है। तो यही मैं कह रहा हूँ कि एनालाइज जरूर करिए अपनी परफॉर्मेंस को, और ऐसा नहीं कि मॉक टेस्ट में आप फेल होते जा रहे हैं तो आप रियल एग्जाम में भी फेल हो जाएंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने आज तक एक भी मॉक टेस्ट नहीं दिया, वो भी पास हो गए थे। फिलहाल मैंने भी कोई मॉक टेस्ट नहीं दिया था, मैं भी आसानी से निकाल ले गया था। तो ऐसा नहीं कि मॉक टेस्ट देंगे तभी आप निकाल सकते हैं, बिना मॉक टेस्ट दिए भी निकाल सकते हैं। पूरा जो फोकस है वो है अपने आप को कि आप किस पोजीशन पे खड़े हुए हैं, हमेशा इससे अवेयर रहिए, अपने आप को एनालाइज करते रहिए। मॉक टेस्ट देने का केवल एक यही एक फंडा है कि आपको हमेशा पता रहे कि आप किस सेक्शन में मजबूत हैं, किस सेक्शन में कमज़ोर हैं, कहाँ पे आपको मेहनत ज़्यादा करनी है, कहाँ पे कम करनी है, तभी उसका फ़ायदा है। वरना केवल रोज़ रोज़ बैठ करके एक घंटे मॉक टेस्ट देने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। मेरे ख्याल से कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो आपको काम में आएंगे, अगर आप इनको फॉलो करेंगे खुद ही अपने आप रिजल्ट देखेंगे। बहुत सारे बच्चों ने सिलेक्शन लिया है पिछले साल के IBPS PO 2016 में, आप सब ने अगर देखा होगा हमारा ग्रुप भी या फिर मेरा पेज भी, तो वहाँ पे मैंने पूरी फोटोज डाली हुई हैं, लगभग 40 से ऊपर बच्चों का सिलेक्शन हुआ था। तो आप भी अगर फॉलो करते हैं तो आपका भी सिलेक्शन हो सकता है। चलिए बात कर लेते हैं अलग अलग जो हमारे सेक्शंस हैं, सब्जेक्ट हैं, उनमें क्या क्या टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है, जिसकी तैयारी आपको करनी है अच्छे से। वो कुछ चीज़ें हैं जो आपकी आती ही आती हैं और क्या नए नए चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। तो शुरुआत हम करते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से यहाँ पे अगर शुरुआत करें तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें दिख रही हैं, ये आपकी रेड में लिखी हुई हैं, कुछ चीज़ें हैं आपकी यहाँ पे ब्लू में लिखी हुई हैं, और दोनों में क्या डिफरेंस है आप कुछ लोग तो समझ गए होंगे, जो लोग नए हैं उनको मैं समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो आपके टॉपिक्स लिखे गए हैं, जैसे नंबर सीरीज हो गया, सिंप्लीफिकेशन अप्रॉक्सीमेशंस हो गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, डेटा इंटरप्रिटेशन हो गया, Data Sufficiency हो गया, ये कुछ आपके समझ लीजिए एक पेट टॉपिक्स है, मतलब इनको तो आना ही आना है। ये 5 नंबर का आपसे पूछा ही जाना है, प्री में मेंस में ये आपका पूछा ही जाना है, ये आपका पूछा ही जाना है, ठीक है। डेटा इंटरप्रिटेशन 10 से 15 नंबर में प्री में आपसे पूछा जाएगा, या कम से कम 10 नंबर का तो पूछा ही जाएगा। तो ये सारे टॉपिक्स तो आने ही आने हैं, इसको आप स्किप नहीं कर सकते हैं। और ख़ास तौर पे मैं प्री के लिए क्या मेंस के लिए भी बात करूं तो मेंस के लिए भी आप स्किप नहीं कर सकते हैं। और जो Data Sufficiency का टॉपिक है ये ज़्यादातर मैं कहूँगा कि मेंस का हिस्सा होता है, प्री में भी पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं कि पूछा नहीं जा सकता, लेकिन मेंस का ही हिस्सा होता है। और आजकल यहाँ पे जो डिफरेंट पैटर्न देखने को मिल रहा है, जैसे हम देखते हैं डेटा इंटरप्रिटेशन जनरली होता क्या था कि कुछ आंकड़े दे दिए गए हैं आपको, उनके ऊपर आपसे क्वेश्चंस बने हैं। लेकिन अब जैसा कि SBI PO mains हुआ था, उसमें क्या हुआ था कि ये जो मिसलेनियस वाला सेक्शन था जिसको ज़्यादातर लोग अब क्या कर रहे थे, इग्नोर कर रहे थे, सोच रहे थे इसमें से क्या आएगा, कुछ नहीं आएगा, मैं डेटा इंटरप्रिटेशन के सारे टॉपिक क्लियर कर लेता हूँ, इसको छोड़ता ही हूँ, नहीं इतना ही चैप्टर्स कौन पढ़ेगा एक दो नंबर के लिए। तो इस बार क्या हुआ कि थोड़ा सा यहाँ पे आपको ट्रिक किया गया कि जो डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चंस बने वो सारे मिसलेनियस से बने। कैसे? यहाँ पे आपसे टाइम एंड वर्क से क्वेश्चन पूछ लिए गए, ठीक है, टाइम एंड वर्क से डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चंस बने। और यहाँ पे मैंने शायद क्वेश्चन शायद कराए हैं या नहीं कराए याद नहीं है। यहाँ पे आपसे प्रॉफिट एंड लॉस से कुछ क्वेश्चंस बने और कुछ क्वेश्चंस आपके यहाँ पे बोट एंड स्ट्रीम से किए थे, जिसका वीडियो मैंने आपको प्रोवाइड किया हुआ है, जा करके देख सकते हैं आप। तो अगर आपने ये सारे टॉपिक्स नहीं किए हुए हैं तो आप जाहिर सी बात है ये डेटा इंटरप्रिटेशन का पार्ट जो पंद्रह नंबर का है इसको भूल के रखिए, आप इसको नहीं कर पाएंगे। तो ध्यान में रखिए कि यहाँ पे आपको फोकस क्या करना है, ये जो टॉपिक्स हैं इनको तो फोकस करना ही करना है, ये तो आपके मेन है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। साथ ही साथ जो मिसलेनियस हैं उनमें कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो स्कोरिंग टॉपिक्स हैं, उनको आपको जरूर पढ़ के रखना है। जैसे टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, इसके साथ पाइप एंड सिस्टर्न्स है, और यहाँ पे टाइम स्पीड डिस्टेंस में बोट एंड स्ट्रीम और ट्रेन दोनों की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। ये कम से कम टॉपिक्स हैं, जैसे प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, और प्रॉफिट एंड लॉस आपको तभी अच्छे से समझ में आएगा जब आपने परसेंटेज अच्छे से पढ़ा होगा। तो अगर आप एक न्यू कमर हैं, अगर आप शुरुआत करना चाहते हैं एक नए सिरे से, तो सबसे पहले आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए क्या तैयार करना होगा, हमेशा से मैं कहता हूँ वो है कैलकुलेशन। कैलकुलेशन अगर आपकी मजबूत नहीं है या फिर बच्चों की तरह अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो आप इनमें से कोई भी टॉपिक क्रैक नहीं कर सकते हैं, ठीक है, चाहे इधर की बात करूं चाहे इधर की बात करूं। सबसे पहले आपको मजबूत करनी है अपनी कैलकुलेशन, क्योंकि हर एक चीज, हर एक कॉन्सेप्ट हर एक जगह पे जाकर के अटकता कहाँ पे है, कैलकुलेट करने पे। आखिरी में आप सब कुछ लगा लेंगे, सारे फॉर्मूला वगैरह लगा लेंगे, सारे कॉन्सेप्ट लगा लेंगे, आखिरी में पहुंचेंगे एक बड़े से इक्वेशन के पास जिसमें बहुत सारी चीज़ें गुणा हो रही होंगी, कुछ चीज़ें डिवाइड हो रही होंगी, कुछ चीज़ें जुड़ रही होंगी, कुछ की पावर हो रही होगी। तो अगर आपकी कैलकुलेशन स्पीड तेज नहीं है, या फिर कह लीजिए आप कैलकुलेटर से अभी तक कैलकुलेट कर रहे हैं, कुछ लोगों को मैंने देखा है कैलकुलेटर से कैलकुलेट करते हैं, कहते हैं एग्जाम में तो कर लेंगे, अभी यहाँ पे जल्दी जल्दी कर लें ताकि और चीज़ें पढ़ लें। तो उस वजह से अगर आप कर रहे हैं तो आप अपने आप को एकदम समझ लीजिए खुद के लिए आप गड्ढा खोद रहे हैं। तो कैलकुलेशन स्पीड का तेज़ रहना काफ़ी मस्ट है। इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप स्पीड मैथ की वीडियोस ज़रूर देखिए। स्पीड मैथ की प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, तो उस पर जा कर के आप देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि स्क्वायर कैसे करना है, ठीक है। या फिर मैं कहूँगा कि स्क्वायर के लिए कम से कम आप 50 तक के स्क्वायर या 60 तक के स्क्वायर तो याद ही रखिए। मैं मैंने जब तैयारी की थी मैंने तो 100 तक के याद कर लिए थे, आसानी से याद हो जाएंगे।
और जो टेबल्स हैं वो कम से कम ट्वेंटी तक की तो आनी ही चाहिए आपको। वैसे भी अगर आपको मल्टीप्लाई वगैरह करना है ट्वेंटी तक को तो आपको स्पीड मैथ की वीडियोस में सारी चीज़ें मिल जाएंगी, और स्क्वायर कैसे करना है नंबर्स का और स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करना है वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। क्यूब रूट आप कम से कम थर्टी तक का याद कर लीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। मतलब याद करने का एक थोड़ा सा मैथ वालों के लिए होता है कि कुछ भी चीज़ें याद नहीं करनी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे याद करने का एक तात्पर्य क्या होगा कि आपका जो कैलकुलेशन है वो थोड़ा सा यहाँ पे ईजी हो जाएगा। कोई भी नंबर लिखा होगा, नंबर सीरीज का होगा, अगर आपको क्यूब रूट थर्टी तक का आता होगा और वहाँ पे क्यूब रूट की मान लीजिए सीरीज होगी ऐसे ट्वेंटी नाइन का क्यूब लिखा हो, ट्वेंटी एट का क्यूब लिखा हो, ट्वेंटी सेवन का क्यूब लिखा हो, नेक्स्ट किसका होगा, ट्वेंटी सिक्स का क्यूब। लेकिन आपको ये समझ में कब आएगा, जब आपको ट्वेंटी नाइन का क्यूब पता होगा। अगर आपको याद होगा तो तुरंत देखते ही समझ जाएंगे, अरे ये तो ट्वेंटी नाइन का क्यूब है, फिर ये ट्वेंटी एट का क्यूब है। नहीं होगा तो आपके लिए टाइम लग सकता है। इसीलिए कह रहा हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें थोड़ा सा पहले से तैयार करके रखनी होगी। टेबल्स हो गई ट्वेंटी तक की, कम से कम ट्वेंटी तक की, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप कर सकते हैं थर्टी तक की कर लीजिए, ट्वेंटी तक की कम से कम टेबल्स आप याद कर लीजिए, स्क्वायर आप याद कर लीजिए, क्यूब आप याद कर लीजिए थर्टी तक के, और जो बाकी पार्ट बचा है जैसे कैलकुलेट कैसे करना है, ये सारी चीज़ें स्पीड मैथ के वीडियो में आपको मिल जाएगी। प्लेलिस्ट में आठ से नौ वीडियोस हैं, बहुत ही बेनिफिशियल होंगी आपके लिए, देख सकते हैं आप उसे, ठीक है। तो ये सबसे पहला पार्ट होगा, आप यहाँ से शुरुआत करिए। उसके बाद आप ये जो मिसलेनियस वाला चैप्टर है इस पर आप धीरे धीरे बढ़ते रहिए, और यहाँ से आप क्या करेंगे, नंबर सीरीज, सिंप्लीफिकेशन और क्वाड्रेटिक क्वेश्चन, इनके तो आप कम से कम एक सेट, मतलब इन तीनों के एक सेट कम से कम रोज लगाइए। ज़्यादा लगा सकते हैं आपकी मर्जी है, लेकिन कम से कम एक सेट भी अगर आप रोज लगाते हैं और आपके पास सोचिए अगर तीस दिन भी अगर आखिरी में बचे हुए हैं तो आपने तीस नंबर सीरीज के सेट, और एक सेट का मतलब इसमें पांच क्वेश्चंस होंगे, तो कम से कम आपने डेढ़ सौ नंबर सीरीज के क्वेश्चंस लगा लिए होंगे, डेढ़ सौ सिंप्लीफिकेशन कर लिया होगा, डेढ़ सौ क्वाड्रेटिक क्वेश्चन कर लिया होगा। और इतना करने के बाद आपकी स्पीड अपने आप ही बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी और बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फ्रैक्शंस आपको अपने आप ही समझ में आ जाते हैं, ठीक है। तो कम से कम इतना तो आप करिए ही। उसके बाद आप क्या करिए कि यहाँ पे जो मिसलेनियस वाले जो टॉपिक्स हैं जो आपको नहीं आते हैं, आप शुरुआत कर सकते हैं। जैसे प्रॉफिट एंड लॉस आपको पढ़ना है तो उससे पहले आप परसेंटेज जरूर पढ़ के रखिए, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिले। आप परमुटेशन और प्रोबेबिलिटी को पढ़ सकते हैं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी से कम से कम आपके दो से तीन नंबर के क्वेश्चंस तो पूछे ही जाते हैं, मेंस में तो पूछा ही जाएगा, प्री में भी पूछा जाता है कम से कम दो नंबर क्वेश्चन, और बहुत आसान होगा इसको करना, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होगा। और उसके पहले आपको प्रोबेबिलिटी से पहले परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पढ़ना होगा, ठीक है। यहाँ पे भी हाल ही में क्या पैटर्न देखने को मिल रहा है कि ये दोनों टॉपिक्स जनरल डिस्कार्ड कर दिए जाते हैं, जैसे ज्योमेट्री हो गई, कोई पढ़ता ही नहीं। अभी SBI PO में दो से तीन नंबर के क्वेश्चन ज्योमेट्री से ही आए थे, और जिन लोगों ने एसएससी सीजीएल की तैयारी की होगी वो तो आसानी से कर लिए होंगे क्योंकि उन्होंने ज्योमेट्री वहाँ पे पढ़ा होगा, लेकिन जिन लोगों ने छोड़ा होगा तो वो समझ लीजिए बहुत ही आसान आसान दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आसानी से उनके छूट गए होंगे। मतलब इतने आसान क्वेश्चंस आप आसानी से एक मिनट के अंदर सारे ज्योमेट्री क्वेश्चंस कर सकते थे। तो आप ज्योमेट्री भी पढ़ के रखिए। अगर आपको ज्योमेट्री नहीं पता है कैसे पढ़ना है तो एक चैनल Study Smart का ही और है, Study Smart एसएससी उसका नाम है, उस पे जा कर के आप देख सकते हैं। वहाँ पे ज्योमेट्री की लगभग सत्रह वीडियोस मैंने डाल रखी हैं, तो सत्रह वीडियोस आप देख लीजिए, आपको आसानी से ज्योमेट्री आ जाएगी।
Mensuration भी अभी वहाँ पे कवर हो रहा है, तो आप वो भी जा करके देख सकते हैं। मतलब इस मिसलेनियस टॉपिक्स में से जैसे Mensuration हो गया, ज्योमेट्री हो गया, ये सारी वीडियोस भी आपको डिटेल में मिल जाएंगे Study Smart SSC पे, ठीक है। बाकी सारी वीडियोस तो आपको इसी चैनल पे मिलेंगी और अभी आगे हम और भी वीडियोस पे प्रोवाइड करेंगे जो कि नए पैटर्न पे आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं उन पे। ओके, तो ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सेक्शन था जिसमें बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, कहाँ से शुरुआत करनी है और कैसे पढ़ना है। आगे हम बढ़ते हैं, देखते हैं अपना रीजनिंग एबिलिटी का सेक्शन। अब रीजनिंग एबिलिटी में क्या है, इनइक्वलिटीज आपकी लगभग फिक्स ही रहता है, ये आपका आना ही आना है पाँच नंबर का। Coding Decoding आपका आता है पाँच नंबर में, और यहाँ पे Coding एंड Decoding में ये जो टॉपिक है बाइनरी लॉजिक, ये आपका कनेक्टेड रहता है, तो इस पर मैंने वीडियो बना रखा है Binary Coding Decoding और न्यू पैटर्न के जो Coding Decoding के क्वेश्चंस हैं उस पर भी। अभी हाल ही में SBI PO में कुछ Coding Decoding के नए पैटर्न पूछे गए हैं, उसको लेकर के भी मैं वीडियो आपको यहाँ पे दूंगा। Syllogism आपका आएगा, एक तो होता है सीधा सीधा Syllogism जिसके क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करते होंगे और प्रीवियस ईयर पेपर्स में भी आपको मिल जाएंगे। दूसरा होता है रिवर्स Syllogism, उस दोनों पे ही मैंने वीडियोस बना रखे हैं, न्यू एंड ओल्ड पैटर्न दोनों पे आपको वीडियोस मिल जाएंगे, देख सकते हैं। फिर आपका इनपुट आउटपुट, इसको बहुत सारे लोग डिस्कार्ड कर दिए थे पिछले साल तक कि यहाँ से क्वेश्चन ही नहीं आते हैं, और अभी हमको देखने को मिल रहे हैं इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं। IBPS PO की बात क्या करूँ, SBI PO की बात करूँ मेन्स की, तो वहाँ पर बहुत ही डिफरेंट टाइप का इनपुट आउटपुट पूछा गया था, जिसकी वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी, देख सकते हैं। तो इनपुट आउटपुट को भी तैयार कर करके आसान है क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा कठिन है, कम से कम पजल्स है तो आसान है, आप आसानी से पाँच नंबर यहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये चार टॉपिक्स तो आपके लिए समझ लीजिए एकदम फिक्स हैं, आप इनकी तैयारी करके रखिए और बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर अगर मैं बात करूँ सीटिंग अरेंजमेंट की, सीटिंग अरेंजमेंट में आपके यहाँ पे पहले एक टाइप पूछा जाता था, शुरुआत की बात करूँ तो सर्कुलर होता था केवल, फिर बाद में सर्कुलर के बाद लीनियर चालू हुआ, धीरे धीरे आपका रेक्टेंगुलर आ गया है। अब आपका क्या है कि यहाँ पे पहले दो सर्कल्स नहीं होते थे आपका, जैसे SBI PO का क्वेश्चन था कि ऐसे एक रेक्टेंगुलर पार्क था, कह रहे थे उसके अंदर भी एक रेक्टेंगुलर पार्क है, तो इस तरीके से क्वेश्चंस भी अब आने लगे हैं। लेकिन अगर मैं प्री की बात करूं तो प्री में जो यहाँ से सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस आएंगे, यहाँ पे इनइक्वलिटीज़ की बात करूं तो प्री में सीधा सीधा इनइक्वलिटीज़ के क्वेश्चन आएगा, वो वहाँ पे Coding वाला नहीं रहता है। Coding एंड Decoding भी आसान रहती है और Syllogism भी आप आसानी से निकाल सकते हैं, इनपुट आउटपुट रीजनिंग भी आसान रहेगी प्री के लिए कह रहा हूँ। मेंस में यहाँ पे थोड़ा सा Coding भी आ सकता है, मतलब कोडेड इनइक्वलिटी के जो क्वेश्चन होते हैं, Coding एंड Decoding के पैटर्न भी बदल सकते हैं, जिसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। और यहाँ पे Syllogism में, रिवर्स Syllogism में आपका आ सकता है, इनपुट आउटपुट में जैसा कि SBI PO में पूछा गया तो उस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। सीटिंग अरेंजमेंट में अगर बात करूं प्री की, तो प्री में आपके सिंपल क्वेश्चंस रहते हैं, ज़्यादातर मेरे ख्याल से एक वेरिएबल वाले क्वेश्चंस होंगे, या फिर कह लीजिए एक पैरामीटर वहाँ से अटैच रहता है, और मतलब ऐसे ही क्वेश्चन रहेंगे क्योंकि आपको एक घंटे में ही सारा करना है, तो ऐसा नहीं कि बहुत टफ क्वेश्चन दे देंगे। तो आपको सर्कुलर या फिर यहाँ पे ज़्यादातर चांसेस होते हैं लीनियर सीटिंग अरेंजमेंट के, या फिर कह लीजिए आमने सामने जो बैठे रहते हैं टू रो सीटिंग अरेंजमेंट, वो सारे दे सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होंगे, थोड़ी सी अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से आप उनको कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मेंस की बात करें तो यहाँ पे जो सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस आएंगे वो आपको दो वेरिएबल के हो सकते हैं, या फिर आप पे जो क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स पूछे जाते हैं। मतलब सीटिंग अरेंजमेंट के साथ ही आपका ब्लड रिलेशन डाल देते हैं, ठीक है, ब्लड रिलेशन सीटिंग अरेंजमेंट के साथ ही डाल दिया, सर्कुलर सीटिंग अरेंजमेंट के साथ। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं सीटिंग अरेंजमेंट में, जो कि आपका पजल का ही हिस्सा है। पजल मतलब ऐसा नहीं कि कुछ अलग है, पजल का ही हिस्सा है ये, ब्लड अरेंजमेंट के साथ सीटिंग अरेंजमेंट आपका पूछा जाता है। तो ये सब आप कर सकते हैं। फिर बात करें यहाँ पे मेन, तो आपकी प्रॉब्लम आती है पजल की, जो कि मेंस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। चार से पाँच पजल्स भी देखने को मिल सकती हैं आपको मेंस में, मतलब चार से पाँच पजल्स पाँच पाँच नंबर की अगर आप सोचिए तो काफ़ी आपके लिए मैटर करता है, ठीक है। तो चार से पाँच पजल्स आप देख सकते हैं, इससे कम भी हो सकती है। पजल में होगा क्या कि यहाँ पे अरेंजमेंट आ सकता है। अरेंजमेंट कैसा कि जैसे रहेगा कि आठ लोग हैं, आठ बैंक में काम करते हैं, आठ कलर की शर्ट पहनते हैं, या फिर आठ अलग अलग गाड़ियों में जाते हैं, तो उन सबको अरेंज करना होगा। या फिर कह देगा कि कोई व्यक्ति किसी फ्लोर पर रहता है, फ्लोर अरेंजमेंट जैसे हो गया कि ये इस व्यक्ति का नाम ये है, ये इस फ्लोर फ्लोर पे रहता है, इस रंग की शर्ट पहनता है, तो ये फ्लोर अरेंजमेंट हो गया। तो ये सारी चीज़ें पजल में ही आ जाती हैं। तो ये इसकी आपकी प्रैक्टिस करनी होगी। कम से कम आप कोशिश करिए दिन में, एक दिन में कम से कम दो पजल तो सॉल्व करिए अच्छे लेवल की। अब अच्छे लेवल की बात किया तो ऐसा नहीं कि शुरुआत ही आप एकदम हाई लेवल से कर दिए, शुरुआत में अपने ऊपर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्ड करिए, आसान आसान पजल सॉल्व करके उसके बाद आप जो कठिन पजल है उनको भी सॉल्व करिए, और जो पजल सॉल्व ना हो रही उनको तो सॉल्व करिए ही करिए, चाहे कितना भी टाइम लगे, क्योंकि वही आपको कॉन्फिडेंस देगा कि इस तरह की पजल भी आप सॉल्व कर सकते हैं। फिर और कुछ टॉपिक्स हैं जहां से आपसे एक एक दो दो नंबर के क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे ordering and ranking, direction and distance. यहाँ पे एक टॉपिक मैंने नहीं लिखा जो कि होता है Data Sufficiency का, ये रीजनिंग में ही पूछा जाता है, और रीजनिंग में Data Sufficiency जब पूछा जाएगा तो ये ordering and ranking, direction and distance, इन्हीं सारे टॉपिक्स को लेकर के पूछा जाता है। जैसा कि अभी हमने मैथ में बात की थी डेटा इंटरप्रिटेशन की, यहाँ पे जो Data Sufficiency था ये आपका मेंस का पार्ट था, और ये जो Data Sufficiency था ये भी आपका पूछा जाएगा तो ये मिसलेनियस वाले टॉपिक्स में से ही आता था। तो यहाँ पर भी जो Data Sufficiency होगा वो भी कहाँ पे आएगा, ये ब्लड रिलेशन पे आ सकता है, ऑर्डरिंग रैंकिंग पे आ सकता है, तो यहाँ से सब आपका पूछा जाता है। फिर बात करूँ मैं लॉजिकल रीजनिंग की, लॉजिकल रीजनिंग में क्या है, स्टेटमेंट एजम्पशन, स्टेटमेंट इन्फरेंस, ये सारे जो टॉपिक्स होते हैं लॉजिकल रीजनिंग का पार्ट होते हैं, और ज़्यादातर ये मेंस में पूछा जाता है। मेंस में आपका मेन फोकस रहता है कि यहाँ से आपके कम से कम चार पाँच आठ दस क्वेश्चंस यहाँ से निकल सकते हैं, और अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, आप आसानी से कर सकते हैं अगर आपकी रीजनिंग थोड़ा सा लॉजिकल रीजनिंग अच्छी है तो, ठीक है। तो ये था रीजनिंग एबिलिटी की बात। शुरुआत की बात करूँ आप कहाँ से कर सकते हैं, आप ये जो बेसिक बेसिक टॉपिक्स हैं जो पूछे ही जाते हैं यहाँ से कर सकते हैं, और कम से कम रीजनिंग की प्रैक्टिस आप करते रहिए, दिन में तो कम से कम दो पजल आप सॉल्व करिए, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बना रहे, ठीक है। अच्छी अच्छी पजल सॉल्व करिए। शुरुआत में अगर आपको नहीं समझ में आता है तो क्या करिए, एकदम लो लेवल से शुरुआत करिए, एक वेरिएबल की पजल सॉल्व करिए, फिर दो की सॉल्व करिए, थोड़ा सा और कॉम्प्लेक्सिटी अपने आप भी आप देखेंगे बढ़ती जाएगी जब आपकी, तो आप जो आसान आसान पजल होगी उसको आप स्किप करना आसानी से सीख जाएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट मैं बात करूँ अगर इंग्लिश सेक्शन की, तो इंग्लिश सेक्शन में क्या है कि यहाँ पे जो पिछली बार का पैटर्न था उसमें देखने को मिला था तीस नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब तीस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इस तीस क्वेश्चन में क्या था कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से दस क्वेश्चन आ गया था, क्लोज टेस्ट से दस क्वेश्चन आ गया था और एरर स्पॉटिंग से दस क्वेश्चन आ गया था। मतलब तीन ही चीज़ें थी बस इंग्लिश में और कुछ नहीं था। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा पैटर्न बदल के आ सकता है कि एरर स्पॉटिंग के पांच क्वेश्चंस दे करके पांच नंबर के आपके फिलिंग दी ब्लैंक्स पूछे जा सकते हैं, या फिर इसके साथ पैराजम्बल पूछा जा सकता है, या फिर फ्रेज रिप्लेसमेंट पूछा जा सकता है। और अगर मैं मेंस की बात करूँ तो मेंस के लिए आपको ये सारे टॉपिक्स तैयार करने होंगे। कुछ नए टॉपिक्स हैं जिनको अभी डिस्कस करना है, उसके ऊपर मैं वीडियोज़ बनाऊँगा तो आपको देखने को मिलेंगे। मेन तो आपका है कि इंग्लिश के लिए आपको क्या तैयार करने हैं कि एक तो आपको ग्रामर अपनी तैयारी करनी है, ग्रामर तैयार करके रखिए, अपनी वोकैब आप अच्छी करके रखिए। ध्यान रखिए, बहुत सारे लोगों को देखा है कि आप सर वही वोकैब दीजिए जो बैंक के लिए आती हैं। ध्यान में रखिए, इंग्लिश ऐसा लैंग्वेज नहीं है जो केवल बैंक के एम्प्लॉयज़ के लिए बना है या फिर बैंक के एम्प्लॉयज़ के लिए एक अलग से वोकैब कोई क्रिएट की जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। आप इसके लिए क्या करिए कि आप ये फोकस मत करिए एसएससी की वोकैब है ये बैंक में नहीं आती, ऐसा कुछ नहीं है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड सीख सकते हैं अपनी ज़िंदगी में उतना ज़्यादा से ज़्यादा सीखिए, ताकि आपको रीडिंग कंप्रिहेंशन में आसानी मिले, क्लोज टेस्ट में आसानी मिले, एरर स्पॉटिंग में आसानी मिले, आप समझ पाएँ एटलीस्ट कि लिखा क्या जा रहा है, उसका सेंस क्या बनता है, किस सेंस में बात बोली जा रही है। ठीक है, तो वोकैब के ऊपर काफ़ी आप फोकस करिए क्योंकि यहीं से आपको बहुत सारे नंबर मिलेंगे। ऐसा जरूरी नहीं कि वोकैब का मतलब मैं एक सिनोनिम एंटोनिम की बात कर रहा हूँ, वोकैब का मतलब टोटल आपके इंग्लिश इंप्रूवमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक है, ग्रामर पे पकड़ बनाए जिससे आपको एरर स्पॉटिंग वगैरह अच्छे से समझ में आए और पैराजम्बल के क्वेश्चन भी आप आसानी से कर सकते हैं। कैसे करना है उसके वीडियोस मैंने बना रखे हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप करिए जिससे आपको इंग्लिश में काफ़ी हेल्प मिलेगी और अपनी तरफ से जो वीडियोस होंगे मैं आपको आगे देता रहूँगा। ठीक है, फिलहाल प्री के लिए तो आपके ये जो ऊपर के तीन टॉपिक हैं यही मेन इंपॉर्टेंट है, इन पर आप फोकस करिए जिससे आप प्री में मैक्सिमम नंबर स्कोर कर पाएँ इंग्लिश लैंग्वेज में। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो नेक्स्ट सेक्शन आपका होता है जनरल अवेयरनेस का, जिसमें आपको एग्जाम के तीन से चार महीने पहले का करंट अफेयर, मतलब अगर आप एकदम सेफ जोन में जाना चाहते हैं, जैसे चार महीने पहले भी कुछ अच्छी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे अगर आप अभी पी एस पी ओ का एग्जाम देने जा रहे हैं तो G S L V mark three जो अभी लॉन्च हुआ है वो भी एक अच्छी न्यूज़ है, तो वहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं। हालांकि वो आपके तीन महीने के अंदर में नहीं आ सकता है, लेकिन वहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो अच्छी चीज़ें कई बार होता है कि चार महीने के पहले भी पूछी जा सकती हैं, तो वो सारी चीज़ें आप तैयार करके रखें। फिलहाल तीन से चार महीने का जो करंट अफेयर होता है वो इनफ होता है। ठीक है, बैंकिंग अवेयरनेस तैयार करके रखिए, कम से कम बैंक्स में आरबीआई की जो बाई मंथली पॉलिसीज़ अपडेट हो रही है उनमें क्या क्या नए चेंजेस हो रहे हैं या फिर क्या क्या नए नॉर्म्स निकल रहे हैं बैंकिंग सेक्टर में। जैसे अभी आप देखने जा रहे हैं कि जो हमारी उन्नीस या अभी कह लीजिए इक्कीस बैंक्स हैं, इन सबको मर्ज करके केवल छः बैंक बनाने की योजना है। हो सकता है आपने सुना हो, हो सकता है आपने ना सुना हो, तो अगर नहीं सुना है तो ऐसी चीज़ें हो सकती हैं आपको नई नई देखने को मिलेंगी। जैसे अभी इलाहाबाद बैंक है, इलाहाबाद बैंक का मर्जर की जो जो प्रोसीजर है लगभग स्टार्ट हो गया है, वो पीएनबी बैंक में मर्ज होने जा रही है। इसी तरह जो सारी बैंकें हैं उनको मर्ज करके अब कह रहे हैं कि केवल छः बैंक ही रखेंगे ताकि हम वर्ल्ड लेवल पे या ग्लोबली अच्छे तरीके से अपनी बैंकों को रिप्रेजेंट कर सकें और अच्छा जो बहुत सारा एनपीए वगैरह होता है उसमें थोड़ा सा हम इम्प्रूवमेंट ला सकें। तो उसके लिए ये एक योजना सरकार की चल रही है जो आगे आने वाले कुछ महीनों में या सालों में आपको देखने को मिल सकता है। तो ये सारी चीज़ें आप इस तरह की जो न्यूज़ है उनसे आप अपडेट रहिए, ठीक है। Static Gk जो फिक्स चीज़ें हैं जैसे country, currency, dams, rivers, national parks, ये सारी जो चीज़ें हैं इनसे आप अवेयर रहिए क्योंकि ये बदलने वाला नहीं है। ना तो किसी दे, कोई देश चेंज होने वाला है, ना तो उसकी कैपिटल चेंज होने वाली है ऐसे, और चेंज होगी तो एक बहुत बड़ी बात होगी, वो आप हाईलाइट हो जाएगा तो उसको आप अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ करके रखिए, इसके ऊपर मैंने वीडियोस बना के रखे हैं, Static Gk के रूप में आपको मिलेंगे। और बैंकिंग अवेयरनेस के ऊपर भी आपको वीडियो देखने को मिलेंगे जिसमें आपको समझ में आएगा सीआरआर क्या है, एसएलआर क्या है, बैंकिंग टर्म्स क्या होते हैं, चेक क्या होता है, चेक ट्रंकेशन सिस्टम क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नई नई सीखने को मिलेंगी। इसके साथ साथ आपको इकोनॉमिक्स जरूर पढ़नी है क्योंकि ये आपको आ, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको जनरल अवेयरनेस में काम आएगा, इंटरव्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखिए आखिरी स्टेज आपका इंटरव्यू भी है, तो इंटरव्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आप एक अगर पेपर भी पढ़ते हैं, आप कुछ भी हुआ, अगर कहते हैं कि मान लीजिए महंगाई बढ़ रही है तो उसके क्या इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं, कैसे महंगाई बढ़ रही है, आपको पता ही नहीं कोई चीज़ें, तो केवल आप उस हेडिंग को पढ़ लेंगे, उसके पीछे का जो तात्पर्य है वो समझ में आपको आएगा ही नहीं। तो उसके लिए आपको इकोनॉमिक्स की जो एक कह लीजिए सतही नॉलेज है वो आपको कम से कम होनी ही चाहिए। और उसके ऊपर मैंने वीडियोज़ बनाए हुए हैं ताकि आप अगर इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड के नहीं भी हैं तो आसानी से समझ सकते हैं इकोनॉमिक्स है क्या, क्या उसके माइक्रो इकोनॉमिक्स है, क्या मैक्रो इकोनॉमिक्स है, सारी चीज़ें आप आसानी से समझ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप तैयार करके रखिए। दिन में अगर आप समझ लीजिए कि जनरल करंट अफेयर के लिए एक पेपर भी पढ़ लेते हैं तो बहुत है, इनफ है। बैंकिंग अवेयरनेस का एक वीडियो देख लीजिए जिसमें आपको बैंकिंग के कुछ टर्म समझ में आ सकें, चेक समझ में आ सके, चेक के टाइप समझ में आ सके। तो चार महीने या दो महीने का समय आपके सामने रहता है तो उसमें आप आसानी से इसको तैयार कर सकते हैं। फिर ऐसा नहीं होगा कि प्री का रिजल्ट आएगा उसके बाद पंद्रह दिन के बाद मेंस होगा तो आप चलेंगे इसको पढ़ने, तब आप नहीं कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट सेक्शन यहाँ पे क्या होगा, कंप्यूटर अवेयरनेस का, जिससे आप सब लोग अवगत ही हैं कैसे करना है, काफ़ी बेसिक होता है, आप उसको आसानी से पढ़ सकते हैं कोई भी एक बुक लेकर के या फिर ऑनलाइन आपके सामने बहुत सारे रिसोर्सेज हैं जहाँ से हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो ये तो था आपकी स्ट्रेटजी, अलग अलग जो डिपार्टमेंट हैं आपके, अलग अलग जो सब्जेक्ट हैं उनको कैसे आपको प्रिपेयर करना है, किन बातों को ध्यान में रखना है। कुछ रिसोर्सेज हैं जहाँ से आपको हेल्प मिल सकती है। तो अगर आप कोचिंग ज्वाइन नहीं कर रखे हैं, मतलब मैं अगर मान के चलता हूँ आप कोचिंग नहीं ज्वाइन कर रखे हैं, कोचिंग ज्वाइन कर रखे हैं तो वहाँ पे आपको कुछ वहाँ की कोचिंग की नोट्स वगैरह मिलेंगी, टीचर्स के नोट्स मिलेंगे, उनकी गाइडेंस मिलेगी, सबसे बड़ा रिसोर्स वो होगा। अगर आपने कोई कोचिंग नहीं ज्वाइन किया है तो उसमें भी कोई घबराने वाली बात नहीं है, आपको सारी चीज़ें ऑनलाइन मिल सकती हैं, कहीं भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, आप सर्च करिए IBPS PO की प्रिपरेशन के लिए, आपको फ्री में ही सारी चीज़ें उपलब्ध होंगी, मतलब क्वेश्चंस उपलब्ध होंगे, बहुत सारे मटेरियल्स उपलब्ध होंगे, गाइडेंस उपलब्ध होगी, हर चीज़ उपलब्ध होगी।
आप बुक्स ले सकते हैं और बुक्स में भी प्रीवियस ईयर पेपर्स जो होंगे उनको आप लीजिएगा, वो आपको ज़्यादा फायदा करेंगे, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ सके कि एग्जाम कैसे हर एक साल के हिसाब से चेंज हो रहा है और कैसे पहले क्वेश्चंस थे और अब कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, और जो एग्जाम्स के क्वेश्चंस होते हैं उनको आप लगाएंगे तो आपको अच्छा कॉन्फिडेंस मिलेगा, ठीक है। फिर जो तीसरा सबसे बड़ा सोर्स है, या फिर कह लूँ पहला सबसे बड़ा सोर्स है आपके हिसाब से, जो भी आप समझिए, वो है यूट्यूब का। यूट्यूब का रोल आजकल के समय में मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है पहले की तुलना में अगर बात की जाए तो। बहुत सारे नए नए चैनल्स हैं, पुराने चैनल्स हैं जो फ्री में वीडियोस आपको उपलब्ध करा रहे हैं। और फ्री का मतलब बहुत सारे लोग समझते हैं फ्री के मतलब घटिया वीडियोस होंगी, ज़्यादा कुछ अच्छा होगा नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत सारे अच्छे कंटेंट आपको मिलेंगे, करंट अफेयर से लेकर के रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, बहुत सारे अलग अलग टीचर्स मिलेंगे, उनकी गाइडेंस मिलेगी, आपको ऑनलाइन ही मिल जाएगा। तो आप यूट्यूब चैनल सर्च करिए जो भी आपको बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस उपलब्ध करा रहे हों। और ध्यान रखिए यहाँ पे कि बहुत ज़्यादा अगर आप चैनल फॉलो करेंगे तो भी आप थोड़ा सा मिसगाइड हो सकते हैं। तो एक अपना अपने हिसाब से अनुमान बना लीजिए कि आपको कौन से टॉप थ्री या टॉप फोर चैनल्स फॉलो करने हैं और उसी को आप फॉलो करते रहिए और आप देखेंगे अपने अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिलेगी और बहुत नई नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। फिर जो नेक्स्ट आपका रिसोर्स होगा आपको पढ़ाई में काम आएगा वो होगा न्यूज़पेपर्स का। न्यूज़पेपर से आपको सारा जो करंट अफेयर है, बैंकिंग अवेयरनेस है, फाइनेंशियल अवेयरनेस है, वो सब कुछ आपको यहीं से मिलेगा, ठीक है। तो करंट अफेयर की बात कर रहा हूँ तो उसी में मेरे ख्याल से फाइनेंशियल अवेयरनेस तो अपने आप इंक्लूड हो जाता है। फिलहाल सारी चीज़ें आपको न्यूज़पेपर से ही मिल जाएंगी। और न्यूज़पेपर अगर आप पढ़ते हैं तो आपका जो आरसी है, मतलब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, वो भी काफ़ी अच्छा इंप्रूव होता है। मतलब पढ़ते पढ़ते आपको आदत हो जाएगी जब, तो आपके सामने जब पैसेज आपको देखने को मिलेगा दो पैराग्राफ का, तीन पैराग्राफ का, तो डरेंगे नहीं उससे आप। जो लोग नहीं पढ़ते न्यूज़पेपर वो डर जाते हैं, तो उससे आप डरेंगे नहीं, आसानी से पढ़ के समझ जाएंगे। क्योंकि न्यूज़पेपर की जो लैंग्वेज होती है, ऐसा नहीं शब्दार्थ ही रहता है, भावार्थ ही बहुत कुछ रहता है, तो वो सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। और जो आपका नेक्स्ट रिसोर्स है वो क्या है, टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज का रिसोर्स, ये रिसोर्स के रूप में कैसे, इस रूप में कि टेस्ट सीरीज अगर आप कोई फॉलो करते हैं, कोई भी फॉलो करे, सारी अच्छी ही हैं, ऐसा नहीं कुछ लोग कहते हैं ये वाले ज्वाइन करूँ, वाले ज्वाइन करूँ, आप खुद ही ज्वाइन करके देख लीजिए कौन सी अच्छी है कौन सी अच्छी नहीं है। तो इसमें क्या है कि आप टेस्ट सीरीज अगर ज्वाइन करते हैं तो आपको नए नए क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, नए नए टाइप्स देखने को मिलेंगे, तो आपको समझ में आएगा अच्छा ये वाली चीज़ तो अभी तक मैंने देखी नहीं थी। और जो क्वेश्चंस आपको मिलते हैं उनको लेकर के आप जो भी एफबी ग्रुप आप फॉलो करते हैं या फिर जिस चैनल को फॉलो करते हैं आप वहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, जिससे आपको उसका आंसर पता चल जाएगा। तो नई नई जो प्रॉब्लम्स हैं आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी टेस्ट सीरीज में, तो आप खुद से अपने आप को अवेयर कर सकते हैं। तो ये तो थे कुछ टॉप रिसोर्सेज जो आपके एग्जाम में भी काम आने वाले हैं, बहुत सारे एग्जाम अभी आगे आने वाले हैं, तो इन सारी चीज़ों को आप आज से ही फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए। तो मेरे ख्याल से थो, वीडियो थोड़ा सा लंबा तो ज़रूर हो गया, लेकिन मैंने इस वीडियो को थोड़ा सा लंबा इसलिए बनाया ताकि आप प्रॉपर समझ सकें कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, एक आइडिया आपको मिल जाए। वो रोबोट वाला टाइम टेबल फॉलो नहीं करना है, अपना टाइम टेबल खुद बनाइए, सुबह बनाइए, शाम बनाइए, कभी बनाइए, दस से बारह घंटे पढ़िए, रिवाइज़ करिए, मन लगा के पढ़िए, टेलीफोन और जो क्या कहते हैं मोबाइल, व्हाट्सअप, इन चीज़ों से थोड़ा सा दूर रहिए, व्हाट्सअप ग्रुप वगैरह से थोड़ा सा दूर रहिए, अपने आप को फोकस करिए। आप जब तक पढ़ रहे हैं उस समय तक अपने मोबाइल को, लैपटॉप को दूर ही रखिए। जब आपको यूट्यूब के वीडियोस देखने हो तो उसी समय उसको ही देखिए, फिर आप और चीज़ों को दूर रखिए, वरना दोनों ही चीज़ें मिक्सअप। आप पढ़ रहे हैं, एक लाइन आपने पढ़ा, एक आधा क्वेश्चन पढ़ा, आधा समझ में आया पजल, इतने में किसी का फ़ोन आ गया, अब आप वो बातें करने लगे, इस तरीके से पढ़ाई नहीं हो पाती। तो फिलहाल मेरे ख्याल से आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे लाइक करके बताइएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और आपके सामने जो आपको प्रॉब्लम लग रही हो वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि अब आपको वीडियोस मिलेंगे और जो वीडियोस अब मैं आपको दूंगा वो आपके इन्हीं सारे एग्जाम से रिलेटेड होंगे, IBPS PO से लेकर के RRB PO तक के जो वीडियोस आपको मिलेंगे सब इसी पे टारगेटेड रहेंगे। तो आप अपने कमेंट करके मुझे बताना मत भूलिएगा आपको क्या प्रॉब्लम है, या फिर आपको किसी बात में प्रॉब्लम हो रही है, किसी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम हो रही है, कैसे उसको फेस करना है और कैसे उससे आगे निकलना है। तो वो सारी चीज़ें आप कमेंट करके बता सकते हैं, जिनको मैं वीडियो में इंक्लूड करता रहूँगा। साथ ही साथ यहाँ पे अभी आगे मैंने बहुत सारी चीज़ें बनाई हुई हैं, कुछ आपको टाइम टेबल यहाँ पे देखने को मिलेगा, कुछ दिनों में वीडियो बना के वो भी आपको अपडेट कर दूंगा, जिससे आपके लिए बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो फिलहाल के लिए अभी के लिए तो इतना ही। अगर आपको पसंद आए तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके, उनको भी समझ में आ सके कैसे उनको प्रिपरेशन करनी है। ठीक है, प्रिपरेशन तो आपको अपने हिसाब से ही करनी है, क्योंकि मेरे वीडियो बना देने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा या फिर किसी के कह देने से सिलेक्शन नहीं होगा। ये जो आपकी प्रिपरेशन है, आपकी मेहनत है, यही रंग लाएगी और आखिरी में आपका जो मुस्कुराता हुआ चेहरा होगा वही बयान करेगा कि आपने इस सफलता के पीछे कितनी मेहनत की थी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अभी बहुत दिनों की छुट्टी के बाद बहुत सारे वीडियोज़ आने वाले हैं और आपको जो वीडियोज़ मिलेंगे वो आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे आपको सारी वीडियोज़ मिलती रहें, कोई वीडियो स्किप ना हो। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.